हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी बच्चों आज की वीडियो में हम कक्षाचार के विशागणित की से 2 की वक्सीट को सॉल्व करेंगे जो की पूर्वी दिली नगर निगम के द्वारा दी गई है तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमा के पैटर्णों को आगे बढ़ाओ यहां पर पैटर्न कंप्लीट करने हैं फस्ट रेखते हैं 9,18,27 तो यहां पर क्या हुआ है 9 प्लस हुए है तो 9 के बाद 18, 18 के बाद 9 प्लस करेंगे 27, 27 में 9 प्लस करेंगे 36 और 36 में 9 प्लस करेंगे 45, अब देखते हैं अगला pattern 19, 16, 13 यहाँ पर क्या हुआ है, 19 में से 3 का माइनस किया गया है तो 3 को माइनस करने पर 16, 16 में से 3 को माइनस करेंगे 13 13 से 3 को माइनस करेंगे 10 और ऐसे ही 10 में से 3 को माइनस करेंगे 7 तो इस तरीके से पैटर्न कम्प्लीट करने है नेक्स्ट क्वेश्चन है दी गई संख्याओं के सभी गुणनखंडों पर गोला लगाओ 15 के गुणनखंड कौन-कौन से है इट मींस 15 किस-किस से कट सकता है 1, 3, 5 और 15 से नेक्स्ट है 26, 26 के गुणनखंड कौन-कौन से है 1, 2, 13 और 26 अब देखते हैं कोश्चन 3 वानी को अपने दुपट्टे पर लेस लगानी है उसका दुपट्टा 250 सेंटीमीटर लंबा और 150 सेंटीमीटर चोड़ा है उसको कितनी लंबाई लेस की जरुत पड़ेगी तो बच्चों क्या करेंगे हम जो दुपट्टा है उसकी लंबाई और जो चोड़ाई है उसे प्लस कर लेंगे परिमाप निकालने के लिए तो लंबाई कितनी है उसकी 250 सेंटीमीटर और चोड़ाई है 150 सेंटीमीटर दो दोनों को प्लस कर लेंगे और 2 से हम मल्टिप्लाई कर देंगे तो आंसर कितना आएगा 800 सेंटीमीटर लंबी लेस तो उसे अपने दुपट्टे पर 800 cm लंबी लेस की जरूरत होगी अगला कोश्चन है दी गई चीजों के छेतरफल को नापने के लिए जिस इकाई का उपयोग सबसे उपयोगत होगा उस पर सही का निसान लगाओ वस्तु का नाम आपकी किताब तो किताब को हम किस में नापेंगे वर्ग सेंटी मीटर में कमरे का दरवादा किस से नापेगा वर्ग मीटर में भारत का जंदा उसे भी हम वर्ग सेंटी मीटर में नापेंगे और वर्ग मीटर में नाप सकते हैं यदि बड़ा है तो आपकी कक्षा का फर्स तो फर्स को वर्ग मीटर में नापेंगे मा की साड़ी को भी वर्ग मीटर में नापेंगे और मेज को हम दोनों में नाप सकते हैं वर्ग सेंटी मीटर में भी और वर्ग मीटर में भी यदि बड़ी मेज है तो वर्ग मीटर में और यदि छोटी है तो वर्ग सैंटीमीटर में अगला Carneyन है नीचे दिए गए आयतों का छेतरफल ग्याद कर लिखिए लंबाई है आयत की 6 मीटर और चोड़ाई है 3 मीटर तो इसका छेतफल ग्याद करने के लिए क्या करेंगे दोनों में multiply कर देंगे 6 into 3 equal 18 वर्ग मीटर तो जो आयत है उसकी छेतफल कितना हुआ 18 वर्ग मीटर दूसरा आयत है 15 cm लंबा और 12 cm चोड़ा तो क्या करेंगे 15 into 12 equal 180 वर्ग सेंटी मीटर तो इसका छेतफल है 180 वर्ग सेंटी मीटर नेक्स्ट है आयत की लंबाई 29 मीटर और चोड़ाई है 17 मीटर तो इन दोनों के multiply कर देंगे 29 into 17 equal 493 वर्ग मीटर अब दिखते हैं question 6 सांवे में सांठ्या लिखहें पांच लीटर में कितने मली लीटर होते हैं का 440 cm और प्छिता होते हैं प्लस करेंगे तो कितना होगा 2200 सेंटिमेटर नेक्स है 500 मीटर में कितने किलो मीटर होंगे 5 किलो मीटर और मीटर कितने होंगे 500 मीटर अब देखते हैं question 7 सौनू और अंकिता सबजी लेने बाजार गए उन्होंने कुछ सबजियां खरीदी जिसकी सूची यहां दी गई है सौनू ने खरीदे 2 किलो आलू, 10 किलो टमाटर, 1 किलो प्याज, 10 किलो गाजर और 1 किलो गोवी अंकिता ने खरीदे 1 किलो पत्ता गोवी, 10 किलो बैगन, 1 किलो आलू, 10 किलो सिमला मिर्च, 1 किलो टमाटर अब देखते हैं यहाँ पर किसका थेला अधिक भारी है सौनु का या अंकिता का तो सौनु ने कितना खरीदा 2 2 और 1 3 और 1 4 आधा और आधा 5 तो सौनु ने खरीदा 5 किलो सामान और अंकिता ने कितना खरीदा 1 और 1 2, 1 3 और आधा आधा 4 अंकिता ने खरीदा 4 kg तो सोनु का जो ठेला है वो अधिक भारी है नेक्स्ट है अगर 1 kg आलू की कीमत 10 रुपे है तो 5 kg आलू की कीमत कितनी होगी तो बच्चों क्या करेंगे सीधा सीधा 1 kg आलू की कीमत 10 रुपे है और यदि 5 kg आलू की कीमत कितनी होगी तो हम 10 से multiply कर देंगे 5 में 10 x 5 एकोर 50 रुपीज तो 10 किलो आलू की कीमत होगी 50 रुपे अब देखते हैं आकरतियों की पहचान निम्निठोस आकरतियों को उनके किनारे की आकरती से मिलाओ फर्स्ट आकरती का किनारा बच्चो ये है दूसरा आप देख सकते हैं इसकी आकरती का किनारा की मैच करता है अब अगली देखते हैं इसकी आकरती है बच्चो इसमें ये जो आकरती है ये किनारा है यहाँ पर इसका है और इसका किनारा यहाँ पर है अगला question है इस आकरती को मोड़ कर पासा बनाने पर कौन सा पासा बनेगा बच्चों जब हम इसे मोड़ेंगे और इसका पासा बनाएंगे तो क्या होगा सबसे पहले देखते हैं first पासे को यहाँ पर बच्चों F है नीचे B है और side में E है अब यहाँ देखेंगे उपर F है और यहाँ B तो जो एक छोड़ कर आकरती होती है वो हमेशा एक दूसरे के अपोजित होती है लेकिन यहाँ पर यह पास है तो इसलिए यह नहीं है अब देखते हैं बच्चों इसाकरती को इसमें क्या है E, B और C तो यहाँ पर E और B बराबर में है तो यहाँ पर जो एक छोड़ के संख्या होती है वो अपोजित होती है तो E और C जो है एक दूसरे के अपोजित होगी लेकिन यहाँ क्या है E और C जो है बराबर में है तो यह भी गलत है अब देखते हैं D, E, A तो यहाँ पर A बाहर की तरफ है और D बाहर की तरफ है तो A और D बाहर की तरफ है तो यह एक दूसरे के अपोजित आएंगे लेकिन यहाँ क्या है D और A जो है दोनों पास में है तो यह भी गलत है तो ब ट्रज्या है 5 cm यह बत्चों से 5 まौफभ ना पेंगे और इस तरीके से वरत技 बना देंगे अब दूसरी अंतल कांब्ब हमारा है यह लंनी कि सदाल ए पखंक को गिनने के लिए इसे पनी कॉप्य में टैली आए मीना कि टालिका को पूरा करो टैली-चिन का एक टैली-चिन का मतलब होता है बच्चो 5 यदि 4 सीधी लाइन है और एक आड़ी लाइन उने काट रही है तो इट मींज 5 तो तोते कितने हुए 5 5 10 5 15 और ये कितने हैं 4 तो कितने हुए 19 next है मुर्गे मुर्गे कितने हुए 5 और 5 10 और 3 13 next है चिडिया चिडिया कितने हुई 5 5 10 5 15 और 16 कोवे कितने थे 5 5 10 और 11 मोर कितने थे 5 5 10 और 4 14 तो टोटल पक्षियों की संख्या कितनी थी 73 अब उपर बनी तालिका को द्यान से देखो और निमने प्रशनों के उत्तर दो उस पक्षि का नाम लिखिये जो संख्या में सबसे ज़्यादा है तो टोटा जो है वो सबसे ज़्यादा है तोटे और कोवो की संख्या मिला कर कितनी है तोटे है 19 और कोवे है 11 तो मिला कर कितने होंगे 30 नेक्स्ट है मुर्गों से तोते कितने अधिक हैं तो तोते हैं 19 और मुर्गे हैं 13 तो 19 से 13 गटा देंगे तो कितने बचेंगे 6 तो तोते जो हैं 6 अधिक हैं बच्चों यदि आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सेर करना न भूलें और यदि आप इस चैनल पढ़ना हैं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू